Good evening students, welcome to jet chemistry by kv. Students, फिर से हम आ गए हैं आपके लिए टेन क्वेश्चंस लेके, तो बने रहिएगा हमारे साथ और इन क्वेश्चंस को देखते रहिएगा ताकि आपके एग्ज़ाम में ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सके। सबसे पहले हम बात करते हैं कि कल के विनर कौन थे। तो कल के विनर थे राजू कुमार। तो प्लीज़ राजू कुमार, आप अपना ईमेल आईडी या आप किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म से हमें कांटेक्ट कर लें और साथ ही ये भी बता दें कि आपका मीडियम कौन सा है ताकि हम आपको नोट्स प्रोवाइड करवा सकें। अभी तक हमने किसी भी स्टूडेंट को कोई भी नोट्स प्रोवाइड नहीं करवाया है क्योंकि फाइव स्टूडेंट होने वाले थे टोटल, आज वो फाइव स्टूडेंट कंप्लीट हो चुके हैं विनर में, तो हम इन फाइव स्टूडेंट्स को एक साथ नोट्स देंगे, यानी आपको एक जून या दो जून तक नोट्स मिल जाएंगे। और हिमांशु फागेरिया और प्रहलाद तिवारी, इन दोनों ने ईमेल आईडी नहीं दिए, तो प्लीज़ हमसे कांटेक्ट कर लें। तो देखते हैं हम आज का पहला question, which of the following is incorrect about hybridization. तो आप लोगों को बताना है कि संकरण से संबंधित कौन सा यहाँ से स्टेटमेंट रॉन्ग मिल रहा है आपको। तो आप लोग इन ऑप्शंस को देखिए। पहला ऑप्शन आपका एकदम आपको करेक्ट दिखाई दे रहा है, the concept of hybridization not apply to isolated atom. Wrong है क्या? ये नहीं है, ये राइट है। सेकंड है hybridization is the mixing of at least two non equivalent atomic orbital, ये भी राइट है। अब थर्ड देखिए, the number of hybrid orbital generated more than the number of pure atomic orbitals that participate in the hybridization process. ये क्या है? इनकरेक्ट है, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन में जितना प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल होता है उतने ही हमें नए हाइब्रिड ऑर्बिटल मिलते हैं। यहाँ हमें कम या ज़्यादा हाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं मिलते हैं, एक्चुअल जितने होते हैं उतने ही मिलते हैं। यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन इनकरेक्ट है, इसका मतलब यहाँ पे आपका थर्ड ऑप्शन एकदम राइट हो गया, यानी थर्ड आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया। सेकंड क्वेश्चन है the hybridization state of the central atom in H G C L two. आपको बताना है H G C L two में हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। तो सब लोग जानते हैं H G C L two में एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है। फिर हम देखते हैं कि थर्ड क्वेश्चन क्या है। थर्ड क्वेश्चन है the hybridization state of the central atom in A L I three. तो आप लोगों को बताना है हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। तो आप सब लोग जानते हैं हाइब्रिडेशन क्या होगा, यहाँ पे एस पी टू होगा ए एल आई थ्री में। अब देखिए हाइब्रिडेशन निकालना मैंने आपको बता रखा है, अगर किसी ने पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं सो प्लीज़ आप पहले वाले वीडियो देखिए और फिर इन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। I hope आप बहुत ही अच्छे वे में इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे।
फिर हम चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन है in C three O two the hybridization state of carbon is. C three O two में कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट बतानी है। तो आप सब लोग जानते हैं यहाँ पे बॉन्डिंग कैसे होगी और कैसे यहाँ पे कंपाउंड पूरा अरेंज होगा। तो यहाँ पे एस पी हाइब्रिडाइजेशन होगा। कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा? एस पी हाइब्रिडाइजेशन, और जिस वजह से आपका यहाँ पे बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है आपका फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन है by hybridization we mean the hybridization of. आपको बताना है कि यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन से क्या मीन होता है। तो देखिए बताइए, आप सोचिए यहाँ पे किससे रिलेटेड होता है? क्या इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड होता है, क्या एटॉमिक ऑर्बिटल से रिलेटेड होता है, एटम से होता है, प्रोटॉन से होता है? सब लोग जानते हैं हाइब्रिडाइजेशन की डेफिनेशन में बार बार हम एटॉमिक ऑर्बिटल ही यूज करते हैं और एक्चुअल में जो हाइब्रिडाइजेशन होता है वो एटॉमिक ऑर्बिटल से रिलेटेड ही होता है। यानी यहाँ पे आपका फिफ्थ ऑप्शन, फिफ्थ क्वेश्चन में सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाता है। फिर है आपका sixth question, the d orbital involve in S P three D hybridization is. यानी आपको बताना है कि जब एस पी थ्री डी संकरण होता है, हाइब्रिडाइजेशन होता है, तो वहाँ पे कौन सा ऑर्बिटल यूज़ होता है, डी का कौन सा ऑर्बिटल यूज होता है, ये आपको बताना है। क्या D X square Y square use होता है, बताइए आप। क्या डी जेड स्क्वायर यूज होता है, क्या डी एक्स वाई यूज होता है, या डी एक्स जेड होता है? तो मैंने आपको बता रखा है वीडियोस में क्या होता है एस पी थ्री डी में डी जेड स्क्वायर यूज होता है। यानी सिक्स्थ क्वेश्चन में आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। फिर हम चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ। सेवन्थ क्वेश्चन है a S P three hybrid orbital contain. यानी आपको बताना है कि S P three hybrid orbital में क्या होता है। Three by four S character होता है, one by fourth P character होता है, three by four P character होता है या one by two S character होता है। तो आप सब लोग जानते हैं जो पी करेक्टर होता है वो कितना होता है, three by fourth P character होता है। ये सब लोग आप जानते हैं या आप जनरल एस पी थ्री में निकाल भी सकते हैं। फिर हम चलते हैं एट्थ क्वेश्चन की तरफ। In the protonation of N S three molecule following statement is true. आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट एन एस थ्री के प्रोटोनेशन के लिए राइट है। ए ऑप्शन है a covalent bond is formed, second है hydrogen bond is formed, third hybridization state of nitrogen is changed and fourth है shape of N S three molecule is changed. आप सब लोग जानते हैं जब एन एस थ्री में प्रोटोनेशन होता है तो उसकी शेप में क्या आता है, चेंजेस आता है, और इस वजह से आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाता है, shape of N S three molecule is changed.
फिर हम चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ, जो है the shape of sulphate ion, यानी सल्फेट आयन की शेप बतानी है। तो देखिए मैंने पिछले लेक्चर में डी ब्लॉक में आपको करवा रखा है, टेट्राहेड्रली शेप करवा रखी है सल्फेट की, और उसके साथ मैंने बता रखा है कि कैसे यहाँ पे परमैग्नेट की शेप होती है। तो देखिए यहाँ पे आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट होता है। सल्फेट की शेप क्या होती है, टेट्राहेड्रल शेप होती है। ये जो नाइन नंबर क्वेश्चन है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। तो देखिए हो गए हमारे नाइन क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट। अब हम चलते हैं टेन नंबर क्वेश्चन की तरफ, और टेन नंबर क्वेश्चन होने वाला है सरप्राइज़ गिफ्ट विनर का क्वेश्चन, और इसमें आप बन सकते हैं सरप्राइज़ गिफ्ट विनर और पा सकते हैं केमिस्ट्री के notes JET I C R B H U के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेन नंबर क्वेश्चन को। देखिए टेन नंबर क्वेश्चन है, in which following compound central atom has four bond pair and one lone pair. आप लोगों को बताना है कि किसमें फोर बॉन्ड पेयर है और एक लोन पेयर है, यानी एक लोन पेयर व चार बॉन्ड पेयर वाले कंपाउंड को पहचानना है कि किस कंपाउंड के सेंट्रल एटम में यानी केंद्रीय परमाणु में चार बॉन्ड पेयर व एक लोन पेयर है। तो आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है एन एच फोर, सेकंड है I C L four minus, third है एस एफ फोर और फोर्थ है एक्स जी एफ फोर। तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर राइट देके सरप्राइज गिफ्ट विनर बन सकते हैं। और जो पहले के सरप्राइज़ गिफ्ट विनर हैं, यानी हमें फाइव सरप्राइज़ गिफ्ट विनर मिल चुके हैं। सो प्लीज़ आप फाइव लोग हमें जल्दी से जल्दी कांटेक्ट करिए, हम एक जून या दो जून तक आपको नोट्स प्रोवाइड करवा देंगे। सो प्लीज़ आप हमें सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you.